गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं Dikshit Joshi Navjyoti global school Putgaon शाखा से आज आपको कक्षा चार की हिंदी rimjhim का पाठ नौ, स्वतंत्रता की ओर कहानी पढ़ाऊँगा। चलिए पढ़ते हैं स्वतंत्रता स्वतंत्रता की ओर। इसको मैं समझा समझाते पढ़ाऊँगा आपको। एक एक धनी नाम का व्यक्ति था, ठीक है, बच्चा था। आश्रम में कहीं धनी को पता चला कि आश्रम में बहुत बड़ी योजना हो रही है, बट बट उसे कोई कुछ ना बता, बट उसे कोई कुछ भी नहीं बताता था, ठीक है। तो फिर क्या हुआ, वे वे समझने वे सब समझता था क्योंकि वो नौ साल का हूँ, ठीक है। वो बोलता था कि मैं सब समझता हूँ क्योंकि मैं नौ साल का हूँ, इसलिए मैं बुद्धू हूँ। मतलब जो लोग थे वे सब समझते थे कि नौ साल का हूँ, ठीक है। उसने बोला ऐसा कि वे सब समझते हैं कि मैं नौ साल का हूँ इसलिए मैं बुद्धू हूँ, पर मैं बुद्धू नहीं हूँ। मन जो धनी है मनी मन समझ बड़बड़ाने लगा, ठीक है। धनी और उसके माता पिता बड़ी खास जगह से आए थे, रहते थे, रहते बड़ी खास जगह में रहते थे, अहमदाबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में, जहाँ पूरे भारत के लोग रहने आते थे। गांधी जी की तरह वे भी सभी भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। जब वे आश्रम में ठहरते तो चरखों पर खादी का सूत काटते, भजन गाते और गांधी जी की बातों बातें सुनते। साबरमती में उनको खाने का कोई, उन सबको कोई ना कोई काम करना होता, खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, कुएँ से पानी लाना, गाय और बकरियों का दूध दुहाना और सब्जी उगाना। धनी का काम था बिन्नी की देखभाल करना। बिन्नी आश्रम की एक बकरी थी। धनी धनी को अपना काम पसंद था क्योंकि बिन्नी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी। धनी को उससे बातें करना अच्छा लगता था। उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिलाकर उसके बर्तन में पानी डालते हुए बोला, कोई बात जरूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैठकर बातें करते हैं, कोई योजना बनाई जा रही है, ठीक है, कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूँ। बिन्नी ने घास चबाते हुए सिर हिलाया, जैसे कि वह धनी की बात समझ रही हो। धनी को भूख लगी। कूदती कूदती फांदती बिन्नी को लेकर वह रसोई घर की तरफ चला, ठीक है। उसने माँ, उसकी माँ चूल्हा फूक रही थी और कमरे में धुआं भरा था। अम्मा, क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं? उसने पूछा। खांसते हुए माँ बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं। यात्रा कहाँ पर है, कहाँ जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया। समुद्र के पास कहीं। आप सवाल पूछना बंद करो और जाओ यहाँ से धनी, अम्मा जरा गुस्से में बोली, मुझे पहले खाना पकाने दो। धनी सब्जी की क्यारियों की तरफ निकल गया जहाँ बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। बिंदा चाचा घर धनी के पास बैठ गया। धनी उनके पास बैठ गया, ठीक है। बिंदा चाचा, उसने बोला बिंदा चाचा, और धनी उसके पास बैठ गया। आप भी यात्रा पे जा रहे हैं क्या? बिंदा ने सिर हिला के मना कर दिया। उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावले होकर पूछा, कौन जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है? ठीक है, तो अभी तक मैं समझाता हूँ क्या हुआ। बिन तो जो ये धनी था ये आश्रम में रहता था, ठीक है, साबरमती आश्रम में गांधी जी के साथ वहीं। तो इसे ये देखता था रोज़ कि वहाँ बैठकें हो रही है रोज़, तो ये सबसे पूछता था क्या हो रहा क्या हो रहा। तो इसने बिंदा चाचा थे एक बूढ़े, उनसे पूछा जो खेत में क्या कर रहे थे, काम कर रहे थे, ठीक है। तो इसने बिंदा चाचा से पूछा कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो जो खेत में काम कर रहे थे, तो उसके आगे का हम पढ़ते हैं, फिर समझाता हूँ।
बिंदा ने खोदना रोक दिया और कहा, तुम्हारे सब सवालों का जवाब दूँगा, पर पहले इस बकरी को बांधो, मेरी सारी पालक खा चबा रही है। ठीक है, धनी बिन्नी को खींच कर ले गया और पास के नींबू के पेड़ से बाँध दिया। फिर बिंदा ने उसी यात्रा के बारे में बताया। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात से मैं पैदल चलते हुए दांडी नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुँचेंगे। गाँव और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। दांडी पहुंचकर वे नमक बनाएँगे। नमक? धनी चौंक कर उठ बैठा। नमक क्यों बनाएँगे? वह तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है। हाँ, मुझे मालूम है, बिंदा हंसा, पर महात्मा जी की एक योजना है, यह तो तुम्हें पता ही होगा। वह किसी बात के विरोध में ही यात्रा करते हैं, जुलूस निकालते हैं ना? हाँ, बिल्कुल सही, मैं जानता हूँ। वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकालते हैं, जैसा कि उनके खिलाफ लड़ सके और भारत स्वतंत्र हो जाए। पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं? यह तो समझदारी वाली बात नहीं है। बिल्कुल धनी, क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है? अच्छा, धनी हैरान रह गया। नमक नमक की अच्छा, धनी हैरान रह गया। नमक की ज़रूरत सभी को है। इसका मतलब है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी यह कर देता है। बिंदा चिंता चाचा ने आगे समझाया। बिंदा चाचा ने आगे समझाया, लेकिन यह तो सरासर अन्याय है। धनी की आँखों में गुस्सा था। हाँ, यह अन्याय है। इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है। महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने यह बात ठुकरा दी। इसीलिए उन्होंने निश्चय किया कि वे दांडी चल कर जाएँगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएँगे। एक महीने तक पैदल चलेंगे। धनी सोचकर परेशान हो रहा था, गांधी जी तो थक जाएँगे, वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि यदि वे लंबी यात्रा पर दांडी तक पैदल जाएँगे तो खबर फैलेगी, अखबारों में फोटो छपेगी, रेडियो पर रिपोर्ट आएगी जाएगी और पूरी दुनिया के लोग यह जान पाएँगे कि हम स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए यह बड़ी शर्म की बात होगी। गांधी जी बड़े ही अक्लमंद है, है ना? है है ना? धनी की आँखें चमकी। बिंदा ने हंसकर कहा, हाँ वह तो है ही। दोपहर को जब आश्रम में थोड़ी शांति हुई, धनिया धनी अपने पिता को ढूँढने निकला। वह पेड़ के नीचे बैठ कर चरखा चरखा काट रहे थे। पिताजी, क्या आप और अम्मा दांडी यात्रा पर जा रहे हैं? धनी ने सीधे काम की बात पूछी। मैं जा रहा हूँ, तुम और अम्मा यहीं रहोगी। मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ। बेकार की बात मत करो धनी, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे। आश्रम के नौजवान ही जा रहे हैं। धनी ने हट पकड़ ली। मैंने मैं नौ साल का हूँ और आपसे तेज़ दौड़ सकता हूँ। धनी ने पिता धनी के पिता ने चरखा रोककर बड़े धीरे से समझाया, सिर्फ वे लोग जाएँगे जिन्हें महात्मा गांधी जी ने चुना है। ठीक है, महात्मा जी ने चुना है, खुद चुना है। ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूँगा, यह ज़रूर वह ज़रूर हाँ कहेंगे। धनी खड़े होकर बोला और वहाँ से चल दिया। गांधी जी बड़े व्यस्त रहते थे, उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं था, पर धनी को वह समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा। रोज़ सुबह वह आश्रम में पैदल घूमते थे। अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, धनी बिस्तर छोड़ के गांधी जी को ढूँढने निकला। वे गौशाला में गायों को देख रहे थे। फिर वह सब्जी के बगीचे में मटर और बंद गोभी देखते हुए बिंदा से बात करने लगे। धनी और बिन्नी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे।
अंत में गांधी जी ने अपनी झोपड़ी की ओर चले। बरामदे में चरखा के पास बैठकर उन्होंने धनी को पुकारा, यहाँ आओ बेटा। धनी दौड़कर उनके पास पहुँचा। बिन्नी भी साथ में कूदती हुई आई। तुम्हारा क्या नाम है बेटा? धनी। धनी बापू। और यह तुम्हारी बकरी है? जी हाँ, यह मेरी दोस्त बिन्नी है, जिसका दूध आप रोज़ सुबह पीते हैं। धनी गर्व से मुस्कुराया। मैं इसकी देखभाल करता हूँ। बहुत अच्छा, गांधी जी ने हाथ हिलाकर कहा। अब यह बताओ धनी कि तुम और बिन्नी सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? मैंने आपसे कुछ पूछना चाहता था। धनी थोड़ा घबराया। क्या मैं आपके साथ दांडी चल सकता हूँ? हिम्मत करके उसने कह, कह, कह डाला। गांधी जी मुस्कुराए। तुम अभी छोटे हो बेटा, दांडी तो बहुत दूर है, सिर्फ तुम्हारे पिता जैसे नौजवान ही मेरे साथ चल पाएँगे। पर आप तो नौजवान नहीं है, धनी बोला, आप नहीं थक जाएँगे? मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ, गांधी जी ने कहा। मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ, धनी ने धनी भी अड़ गया। हाँ ठीक बात है, कुछ सोचकर गांधी जी बोले, मगर एक समस्या, अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा? इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊँगा, इसलिए मैं जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा, जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। हूँ, यह बात तो ठीक है, बिन्नी तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ। धनी ने उस धनी ने प्यार से बिन्नी का सिर सहलाया, और सिर्फ मैं जानता हूँ कि इसे क्या पसंद है। बिल्कुल सही, तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? गांधी जी ने प्यार से बोला। जी हाँ करूँगा, धनी बोला। बिन्नी और मैं आपका इंतजार करेंगे। सुभद्रा सेन गुप्ता, अनुवाद किया है मनीष चौधरी, ठीक है, इसके लेखक है। तो इसमें क्या होता है, हमने यहाँ तक का पढ़ लिया था, ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे क्या हुआ। तो उन लोगों ने जो बिंदा थे, बिंदा जी, जो बिंदा थे बूढ़े बिंदा, उन्होंने बताया उसको कि दांडी यात्रा जारी है और क्या कहते अंग्रेज़ों के खिलाफ नमक बनाओ आंदोलन चलने वाला है, ठीक है। तो फिर बिंदा ने पूछा, क्या कहते धनी ने पूछा, नमक पे नमक क्यों बनाना, नमक तो हम लोग खुद खरीद सकते हैं। तो फिर बिंदा ने कहा, बेटा हमें ब्रिटिश सरकार को कर देना पड़ता है, क्या देना पड़ता है, कर, टैक्स देना पड़ता है नमक पे, और गरीब लोग भी कर देते हैं। इसीलिए गांधी जी ने अनुरोध किया था ब्रिटिशों से, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। ब्रिटिश कौन थे? जो अंग्रेज़ लोग आए थे हमारे वहाँ शासन करने, ठीक है। तो फिर तभी गांधी जी दांडी जाके स्वयं नमक बना के आंदोलन कर रहे हैं। तो फिर ठीक है, उसने कह दिया ठीक है। तो फिर उसने कहा क्या हम भी जा सकते हैं, ठीक है। तो फिर उसने कह दिया नहीं बेटा, सब नौजवान लोग ही जाए। तो उसने अपने पिता के पास गया, पिताजी उसके जो पेड़ के नीचे बैठ के क्या चरखा खाते थे। तो उन्होंने पिताजी से कहा, पिताजी आ, आप और अम्मा भी जा रहे हैं दांडी में गांधी जी के साथ? उन्होंने कहा नहीं बेटा, सिर्फ मैं जा रहा हूँ और कुछ नौजवान लोग जा रहे हैं, तुम और तुम्हारी अम्मा यहीं रहोगे। तो उसने कहा मैं भी जाऊँगा। तो फिर ठीक है, क्या कहा उसने, मैं भी जाऊँगा कहा। तो पिता पिताजी ने चरखा रोक के धीरे से समझा, बेटा सिर्फ वही लोग जाएंगे जिन्हें गांधी जी ने खुद चुना है, ठीक है। मतलब उसने पहले कहा मैं भी चल मैं मैं भी बहुत चलूँगा, आपको पता नहीं मैं भी आपसे तेज़ दौड़ सकता हूँ। लेकिन फिर बाद में उन्होंने अच्छे से समझाया कि बेटा वही लोग जाएंगे जिनको गांधी जी ने बोला है, ठीक है।
वही लोग जाएँगे कहा। फिर ठीक है, फिर उन्होंने कहा ठीक है, मैं उन्हीं से बात कर लूँगा। अब धनी को पता था कि गांधी जी कब, वैसे तो गांधी जी दिन भर व्यस्त रहते व्यस्त रहते थे ना, हर टाइम बिज़ी रहते थे तो धनी को पता था कि वो कब खाली रहेंगे सुबह के टाइम। तो वो सुबह उठता है फटाफट और अपनी बकरी को लेकर उनके पास चले जाता है, ठीक है। तो गांधी जी पहले थोड़ी देर टहलते हैं तो बिन्नी तो धनी और उसकी बिल्ली बिन्नी साथ साथ घूमते हैं उनके साथ। फिर वो बिंदा से बातचीत करने कुछ बन, खेत में देखते हुए, उसके बाद तो अपनी झोपड़ी में बरामदे में बैठ के चरखा काटते हैं तो बुलाते हैं, बेटा यहाँ आओ, तुम्हारा नाम क्या है? उसने नाम बताया, बकरी का नाम बताया। उसने कहा हाँ यह मेरी दोस्त बिन्नी है, आप इसका रोज़ दूध पीते हो, ऐसा वैसा। उसके बाद उसने पूछा, ठीक है बेटा तो तुम मेरे पीछे क्यों, सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? उसने कहा, मैंने आप, आपसे कुछ बात पूछनी है। उस तो गांधी जी ने कहा, पूछिए। तो उसने बताया कि क्या कहते हैं, मैं भी दांडी आना चाहता हूँ, ऐसा वैसा। तो फिर गांधी जी ने कहा, नहीं बेटा, तुम अभी बहुत छोटे हो और नौजवान लोग और तुम्हारे पापा ही आ सकते हैं। तो उन्होंने तो उसने कहा कि मैं तो आप आप भी तो नौजवान नहीं हो, ठीक है? तो धनी बोला, आप नहीं थक जाएँगे? तो मैंने तो गांधी जी ने कहा, मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ। तो धनी ने भी अकड़ के कहा, मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ। फिर गांधी जी ने कहा हाँ ठीक बात है। फिर गांधी जी ने थोड़ा बहुत सोचा सोचा, फिर उन्होंने कहा अगर एक समस्या है, अगर तुम मेरे साथ आओगे तो तुम्हारी बिन्नी को कौन देखेगा? ठीक है, और इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊँगा, मुझे तो और दूध की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है तो फिर फिर बिन्नी कहता है हाँ आप सही कह रहे हो, मेरी बिन्नी तो किसी के हाथ का खाना भी नहीं खाती, जो मैं खिलाता हूँ वही खाती है। फिर वो मान जाता है, ठीक है। गांधी जी वो कहता है, ठीक है, मैं इस, मैं आश्रम में रहकर ही इसकी देखभाल करूँगा, ठीक है। फिर उसने गांधी जी बोला, जी हाँ मैं करूँगा धनी। और फिर फिर उसने कह दिया, धनी बोला, बिन्नी और मैं आपका इंतज़ार करेंगे, ठीक है। चैप्टर ये फिनिश हो गया आपका। इसमें इसके बारे में, इस कहानी को पढ़ के तुम्हें बापू के बारे में कई बातें पता चली होगी, उनमें से कोई तीन बातें यहाँ लिखो, ठीक है। आपको लिखना है उनके तीन बातें। फिर है चूल्हा। धनी की माँ चूल्हा फूक रही थी। धनी की माँ खाना पकाने के लिए चूल्हे का इस्तेमाल करती थी। नीचे कुछ चित्र बने, उनके नाम पता करो और लिखो। सबसे पहला क्या है उसमें? स्टोव लगा है, ठीक है, स्टोव कह सकते हैं या फिर उसे हाँ स्टोव ही स्टोव कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें क्या होता है, पेट्रोल भर, वो पेट्रोल भर के चलते हैं। उसके बाद जो दूसरा है वो चूल्हा है, उसका तीसरा है जो क्या है, गैस सिलेंडर, और जो चौथा है उसको हम बोल सकते हैं अंगीठी, ठीक है। फिर है इनमें कौन कौन से ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है। स्टोव में पेट्रोल पड़ता है और चूल्हे में लकड़ी होती है, ठीक है, और गैस सिलेंडर में क्या होता है, एलपीजी होती है, और अंगीठी में क्या होता है, कोयले होते हैं, ठीक है।
उसके बाद तुम्हारे घर में खाना पकाने के लिए इनमें से कौन सा इस्तेमाल किया जाता है, आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद कहानी से आगे नीचे कहानी में आए कुछ शब्द लिखे हैं, कक्षा में चार चार के समूह में एक एक चीज़ के बारे में पता करो। इसमें आपको ग्रुप डिस्कशन करना है, ठीक है। स्वतंत्रता, सत्याग्रह, खादी और चरखा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, तुम इस काम में अपने दोस्तों से, बड़ों से, शब्दकोश या पुस्तकालय से सहायता ले सकते हो। जानकारी इकट्ठा करने के बाद कक्षा में इसके बारे में बताओ। सब एक्टिविटी आपकी आगे बढ़ेंगे हम। आगे की कहानी, गांधी जी ने धनी से कहा, क्या तुम आश्रम में ही रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? धनी ने गांधी जी की बात मान ली। जब गांधी जी दांडी यात्रा से लौटे होंगे तब आश्रम में क्या क्या हुआ होगा, आगे की कहानी सोच कर लिखो। इसमें आपको खाली आइडिया लगा के लिखना है, ठीक है। एक्टिविटी आपकी छोड़िए आपको नहीं। फिर है कहानी से, धनी ने गांधी जी से सुबह के समय बात करना क्यों ठीक समझा? क्योंकि गांधी जी उसी टाइम अकेले रहते थे। धनी बिन्नी की देखभाल कैसे करता था? उसको खाना खिलाता था, ठीक है, सब कुछ, ठीक है। देखना ये चैप्टर में पढ़ाया होगा, आप इसमें देखिए। फिर धनी को यह कैसे महसूस हुआ कि होगा कि आश्रम में कोई योजना बनाई जा रही है, क्योंकि वो वो बहुत रोज़ देखता है कि कोई ना कोई आ रहा है, बैठकें हो रही है, ठीक है। फिर उसके बाद है कहानी और तुम। धनी यात्रा पर जाने के लिए उत्सुक क्यों था? अगर तुम धनी की जगह होते तो तुम भी यात्रा पर जाने की जिद करते और क्यों बताइए। गांधी जी ने धनी को न जाने के लिए कैसे मनाया? उसने उन्होंने गांधी जी गांधी जी ने दिमाग लगाया और उससे कहा कि अगर तुम मेरे साथ आओगे तो बिन्नी की देखभाल कौन करेगा, ठीक है। फिर ताकत के लिए गांधी जी ने कहा, जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। बताओ खूब सारी ताकत और अच्छी सेहत के लिए तुम क्या क्या खाना खाना पीना चाहोगे? चटपटी अंकुरित दाल, मीठा दूध, गर्म समोसे, रसीला आम, करारे गोलगप्पे, गर्मा गर्म साग, कुरकुरी मक्का की रोटी, ठंडी आइसक्रीम, खुशबूदार दाल, रंग बिरंगी टॉफ़ी, मसालेदार अचार, ठंडा शरबत, ठीक है, आपको बताना है। फिर है विशेषता के शब्द। अभी तुमने जिन खाने पीने की चीज़ों के नाम पढ़े उनकी विशेषता बताने बता रहे हैं यह शब्द चटपटी, मीठा, गर्म, ठंडा, कुरकुरे आदि। नीचे लिखी चीज़ों की विशेषता बताने वाले शब्द सोचे लिखो। मीठा हलवा, ठीक है, ऊँचा पेड़, ठीक है, कम नमक नहीं, नमकीन नमक हो सकता है, ठीक है। पेड़ को क्या कहोगे? पेड़ को आप लिख सकते हो, कैसा पेड़ है, ऊँचा है ना, सुंदर पेड़ लिख दो, ठीक है। चींटी, छोटी चींटी, पत्थर, बड़ा पत्थर, कुर्ता, अच्छा कुर्ता, चश्मा, गोल चश्मा, झंडा, ऊँचा झंडा, ठीक है। चाँद की बिंदी, नीचे लिखे गए शब्दों में सही जगह पर ये बिंदियाँ लगाओ, ठीक है। धुआँ, कुआँ, ठीक है, आपको लगाने। फिर किसकी जिम्मेदारी? धनी को बिन्नी की देखभाल करने की जिम्मेदारी दी गई थी। क्या इन, इस इनकी क्या क्या जिम्मेदारी थी? माँ, पिता, बिंदा, इनकी क्या क्या जिम्मेदारी थी, ठीक है।
माँ की क्या ज़िम्मेदारी थी? घर का, घर देखने का। पिता की क्या ज़िम्मेदारी थी? गांधी जी के साथ जाने का। बिंदा की खेती बाड़ी देखने की, ठीक है। तो दूसरी जो यह है, इसमें आपको ऐसे दिखा रखा है, ऐसे थे बाबू। बाकी गांधी जी के बारे में आप लोगों को जो भी चीज़ पढ़ेंगे वो आप बड़े होकर पढ़ेंगे अच्छे से, ठीक है। अभी तो बुक्स में देखो, यह है पोरबंदर, यहाँ गांधी जी का जन्म हुआ, ठीक है, ऊपर टॉप में दिखाया है। फिर है प्राथमिक विद्यालय राजकोट, जहाँ गांधी जी गांधी जी यहाँ पढ़ते थे। उसके बाद गांधी गांधी जी सात साल की आयु में ऐसे थे, ठीक है। फिर है गांधी जी की प्रार्थना सभा यह है, यहाँ प्रार्थना करते थे, ठीक है। उसके बाद क्या है, गांधी जी और गांधी जी की पत्नी कस्तूरबा गांधी यहाँ पर क्या कर रही है, सैर कर रही है, ठीक है। महात्मा गांधी जी काम करते हुए काम कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, ठीक है। महात्मा गांधी जी रविन्द्रनाथ टैगोर शांति निकेतन में पश्चिम बंगाल में, ठीक है। उसके बाद गांधी जी लिखते हुए लिख रहे हैं। गांधी जी तुलसी का पौधा लगाते हुए फ़ोटो दिख रही है ना आपको। फिर क्या है ये, गांधी जी पत्र पढ़ते हुए, ठीक है। स्वतंत्रता की ओर चैप्टर आपका फिनिश, ठीक है। Have a good day everyone.